नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है HP Aspirants Zone। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो आज के जो Typing Test हुए हैं उन सभी के पीडीएफ्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पे जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं पिछले कल के जो कैंडिडेट्स जिन्होंने Typing Test दिया था उनके जो रिस्पॉन्सेज आए हैं वो मैं आप आ, आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो देखिए कुछ कैंडिडेट्स ऐसे थे जो सिक्सटीन हंड्रेड से सिक्सटीन फिफ्टी Strokes तक वहाँ पे अटेम्प्ट करके आए थे, लेकिन वो थर्टी वर्ड पर मिनट की जो स्पीड है वो मेंटेन नहीं कर पाए। तो बहुत से कारण ये रह सकते हैं। देखो मैंने ये चीज़ पहले ही प्रेडिक्ट की थी कि इस मंथ जो भी मेरे दोस्त Typing Test देने जा रहे हैं उसमें मैक्सिमम कैंडिडेट्स वो होने वाले हैं जिनकी जो टाइपिंग स्पीड है वो thirty two, thirty three, thirty four ये वाली टाइपिंग स्पीड उनकी रहने वाली है। तो कारण मैंने बता दिया था, एक तो आपका जो रिजल्ट का प्रेडिक्शन है वो काफ़ी गलत हुआ था। जो रिज़ल्ट एक्सपेक्ट किया था वो अगस्त सितंबर में किया गया था, लेकिन इस बार जो रिज़ल्ट आया वो फर्स्ट जुलाई को आ गया था, इसलिए बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जिन्होंने Typing Test की प्रैक्टिस नहीं की थी। और ऐसा भी हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनके जो जिन्होंने जो Typing Test की प्रैक्टिस स्टार्ट की थी उनको 15 टू 20 डेज़ हुए थे और एकदम से उनके जो Typing Test की डेट है वो H P triple S B वालों ने डिस्प्ले कर ली थी। तो देखिए बहुत सारे मेरे साथी अभी भी ऐसे हैं जिनकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 30 से 35 वर्ड पर मिनट की है। तो जो भी मेरे दोस्त जिनकी टाइपिंग स्पीड इस रेंज में है तो उनके लिए मैं थोड़े से Tips देना चाहूँगा कि आपने वहाँ पे कैसे Typing Test अटेम्प्ट करके आना है। तो देखिए कल के जो रिस्पॉन्सेज है 1600 टू 1650 Strokes कुछ कैंडिडेट्स ने कमेंट किए थे या मुझे पर्सनली मैसेज किए थे। तो देखिए वो क्या कर रहे हैं, वो आ, जो उनके जो Strokes की मिस्टेक रही है वो 150 से 200 की रेंज में रही है। तो उनकी जो टाइपिंग स्पीड आई है वो 28.5 से 29 वर्ड पर मिनट आई है। देखिए बहुत ही क्लोज रहा है, वो आ, आसानी से 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड अचीव कर लेते अगर वो एक्यूरेसी के साथ वहाँ पर टाइप करते। देखिए बहुत सारे कारण रह सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँ, पहला जो कारण रह सकता है वो एक तो नर्वसनेस। देखिए जब भी आप टाइपिंग Typing Test देने जाएंगे तो सबसे बड़ा फैक्टर जो नर्वसनेस वो तो रहने ही वाला है। तो कोशिश करिए कि आपका जो नर्वसनेस लेवल है वो कम रहे, तभी आप वहाँ पे 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड को अचीव कर पाएंगे और जो मिस्टेक्स है वो कम से कम कर पाएंगे। दूसरी जो चीज़ रही है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स मैंने ऐसे देखे हैं जो अपनी नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा टाइपिंग स्पीड वहाँ पे करने की कोशिश करते हैं, उस वजह से क्या होता है वो ज़्यादा ज़्यादा वहाँ पे मिस्टेक करके आते हैं। और 1600 से ऊपर स्ट्रोक्स इम्प्रेस करने के बावजूद भी वो वहाँ पर 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड को मेंटेन नहीं कर पाते हैं। तो ये भी बहुत बड़ा कारण रह सकता है कि आप आप क्या करें, जितनी आपकी नॉर्मल स्पीड अगर आपकी 32 वर्ड पर मिनट भी स्पीड आ रही है तो वहाँ पे भी आपको इसी स्पीड से टाइप करना है। अगर ज़्यादा स्पीड आप वहाँ पे करने की कोशिश करोगे तो आपके चांसेस रह सकते हैं कि आप वहाँ पे एरर ज़्यादा से ज़्यादा करके आएँ। तीसरा जो फैक्टर रह सकता है, देखो मैंने आपको बताया कि एक्यूरेसी लेवल मेंटेन वहाँ पे करना है। आपको पता होगा कि HPSSSB जो फाइव परसेंट का एरर है वो इग्नोर कर रहा है, तो ध्यान रखें पाँच से दस मिस्टेक अगर आप करते हैं तो वो चीज़ इसमें काउंट नहीं होने वाली। तो कोशिश करिए अगर आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो इस रेंज में फॉल हो रही है तो ये तीन चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, आ, मैंने एक फेसबुक ग्रुप बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उसमें लगभग 300 कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर चुके हैं। तो मेरी आ, आपसे रिक्वेस्ट है, जो भी ये वीडियो देख रहे होंगे तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है आप इस फेसबुक ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि आपको पता है कि जो J O A I T post code 817 का जो फाइनल रिजल्ट है वो जनवरी फरवरी तक जा सकता है। तो अगर इस ग्रुप में आपका पार्टिसिपेशन मैक्सिमम रहेगा तो आपके बहुत सारे पोल उसमें कंडक्ट किए जाएंगे, जैसे आपका फाइनल कट ऑफ विभिन्न कैटेगरी के लिए और कितने कैंडिडेट्स Typing Test क्लियर कर चुके हैं वो भी पोल उसमें कंडक्ट किया जाएगा। और वो तभी पॉसिबल है जब आ, जब आपका पार्टिसिपेशन इस ग्रुप में मैक्सिमम होगा। तो अगर आपको ये वीडियो सीरीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।